प्राचीन काल से ही मनुष्य महासागरों के पार सुदूर देशों तक लंबी यात्राएं करते रहे हैं और इन यात्राओं के दौरान उन्हें कभी-कभी विशाल समुद्री जीवों का सामना करना पड़ा है, जिन में से अधिकांश विशाल साप थे। यह घटना 6 अगस्त 1848 को घटी, जब रॉयल नेवी का एक शिप दक्षिन अटलांटिक महासागर में सेंट हिलिना की ओर जा रहा था। उस जीव की तवचा गहरे भूरे रंग की और गर्दन के पास पीले सफेद रंग की थी। यह लगभग 20 मिनट तक उनके जहाज के समानांतर तैरता रहा और इसकी तैरने की गति बहुत तेज थी।